हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Yamaha MT-15 के बेस मॉडल ब्लैक का complete down payment and finance video. ध्यान रखिए, बेस मॉडल ब्लैक का MT-15 में दो ब्लैक आती है, एक टॉप मॉडल भी ब्लैक आती है और एक बेस मॉडल भी ब्लैक आती है। दोनों में फ़र्क क्या है ये भी आपको बता देता हूँ। दोस्तों जो बेस मॉडल आती है ना, जो आप देख पा रहे हैं वीडियो में, इसमें आपको एलईडी इंडिकेटर नहीं मिलता, इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी नहीं मिलती। और एक और फ़र्क है, इसमें आपको जो अलॉय व्हील है वो आपको ब्लैक कलर के देखने को मिलते हैं। बट अगर दोस्तों आप टॉप मॉडल लेंगे तो इसमें आपको जो अलॉय व्हील है आपको ऑरेंज कलर के देखने को मिलते हैं। बाकी उसमें एलईडी इंडिकेटर, साथ में इसमें आप लोगों को जो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वो भी आपको मिलता है। इतना फ़र्क आपको दोनों में मिल जाएगा। ठीक, चलिए अब आ जाते हैं दोस्तों हम दोनों बाइक के कंपेरिजन में। सॉरी यार, कंपेरिजन बोल रहा हूँ, आ जाते हैं Down Payment एंड Finance के। पहले आप जान लीजिए दोस्तों, बाइक फाइनेंस कराने के लिए आपको कौन कौन सी डॉक्यूमेंट्स की नीड पड़ती है। दोस्तों बाइक फाइनेंस कराने के लिए सबसे पहले आपको आधार कार्ड की ज़रूरत पड़ती है। बिना आधार कार्ड के आप बाइक फाइनेंस नहीं करा सकते। आधार कार्ड के बाद दोस्तों आपको पैन कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी। बिना पैन कार्ड के भी आप बाइक फाइनेंस नहीं करा सकते। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को जो है बाइक में आपको सिक्स मंथ की बैंक पासबुक की फोटोकॉपी दिखानी पड़ेगी जिसमें आपकी सैलरी आती है। ध्यान रखिए, फोटोकॉपी वही देनी पड़ेगी जिसमें सैलरी आती है ना भाई, नहीं तो अगर आप बिजनेस करते होंगे तो आप आईटीआर भी दिखा सकते हैं, बट कुछ ना कुछ इनकम प्रूफ आपको दिखाना पड़ेगा। इसके बाद कुछ फोटोज़ एंड कुछ साइन के बाद आपकी जो बाइक है वो आपको फाइनेंस करके दे दी जाती है। ठीक है, अब दोस्तों आपको बता देता हूँ MT-15 का प्राइस। दोस्तों ये एक्सशोरूम प्राइस आती है one lakh sixty seven thousand, एक लाख सड़सठ हज़ार रुपये के आसपास की आपको ये एक्सशोरूम प्राइस देखने को मिलती है। बात करें इसके ऑन रोड प्राइस के बारे में तो आपको क्लियर कर दूँ, हर एक स्टेट एंड सिटी में ऑन रोड प्राइस में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, क्योंकि हर एक स्टेट के आरटीओ इंश्योरेंस चार्जेस में फ़र्क होता है। ये बाइक हमारे यहाँ रायपुर छत्तीसगढ़ में ऑन रोड प्राइस आती है लगभग टू लाख थर्टीन थाउजेंड, दो लाख तेरह हज़ार रुपये। अब दोस्तों हमने आज की वीडियो में डीपी लिया सिक्सटी थ्री थाउजेंड, ठीक, तिरसठ हज़ार रुपये हमारा Down Payment अमाउंट है। अब आपका बचा हुआ अमाउंट कितना है दोस्तों, आपका एक लाख पचास हज़ार रुपये। एक लाख पचास हज़ार में दोस्तों आप दस हज़ार रुपये प्रोसेसिंग फीस प्लस करेंगे। जब भी हम बाइक फाइनेंस करते हैं तो बिना प्रोसेसिंग फीस के बाइक फाइनेंस नहीं होती। तो यहाँ पे दोस्तों प्लस हो गया आपका दस हज़ार, अब एक सोलह आपका टोटल अमाउंट हो गया। अब दोस्तों एक लाख साठ हज़ार आपका टोटल अमाउंट है, उसमें हम निकालेंगे इंटरेस्ट यानी कि ब्याज। जब भी हम बाइक फाइनेंस करा रहे हैं तो ध्यान रखिए दोस्तों, हमें इंटरेस्ट देना पड़ता है, नहीं कि ब्याज देना पड़ता है। ठीक, अब दोस्तों रेट ऑफ इंटरेस्ट डिपेंड करता है आपके सिविल स्कोर पे और आपके सैलरी स्लिप पे। ठीक, आज के दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लिया है दोस्तों वो लिया है दस परसेंट। सो दस परसेंट के हिसाब से आपका एक साल का इंटरेस्ट कितना आएगा, सोलह हज़ार रुपये। अब दोस्तों एक लाख साठ हज़ार आपका टोटल अमाउंट है, उसमें आप सोलह हज़ार को प्लस कर दीजिए, आपका टोटल अमाउंट हो जाएगा एक लाख छिहत्तर हज़ार रुपये। एक लाख छिहत्तर हज़ार को दोस्तों आप डिवाइड कर दीजिए किससे, आप डिवाइड कर दीजिए बारह से। क्यों? क्योंकि एक साल में बारह महीने होते हैं। तो आपकी जो मंथली ई एम आई आएगी वो आएगी दोस्तों लगभग चौदह हज़ार छः सौ छियासठ रुपये के आसपास की, जो कि आपको पे करनी पड़ेगी एक साल तक। मान लीजिए आप बाइक को दो साल के लिए फाइनेंस कराना चाहते हैं, दो साल के लिए आपको सबसे पहले दो साल का इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा।
आपके एक साल का जो इंटरेस्ट है दोस्तों वो है सोलह हज़ार रुपये, सोलह हज़ार इंटू टू करेंगे तो बत्तीस हज़ार रुपये। दो साल का इंटरेस्ट बत्तीस हज़ार आएगा। अब एक लाख साठ हज़ार में बत्तीस हज़ार को प्लस कर देंगे, टोटल हो जाएगा one lakh ninety two thousand, एक लाख बयानवे हज़ार रुपये। एक लाख बयानवे हज़ार को आप ट्वेंटी फोर यानी कि चौबीस से डिवाइड कर दीजिए, क्योंकि दो साल में चौबीस महीने होते हैं। आपकी जो मंथली ई बनेगी वो बनेगी लगभग आठ हज़ार रुपये के आसपास की, जो कि आपको पे करनी पड़ेगी कब तक, दो सालों तक। मान लीजिए दोस्तों बाइक को तीन साल के लिए फाइनेंस कराना चाहते हैं तो तीन साल के लिए आपको सबसे पहले तीन साल का इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा। ठीक, सोलह हज़ार रुपये आपके एक साल का इंटरेस्ट है, सोलह हज़ार इंटू थ्री करेंगे तो फोर्टी एट थाउजेंड, अड़तालीस रुपये आपका तीन साल का इंटरेस्ट आएगा। एक लाख साठ हज़ार में अड़तालीस हज़ार को प्लस कर दीजिए, टोटल अमाउंट आएगा आपका दो लाख आठ हज़ार रुपये। दो लाख आठ हज़ार को आप थर्टी से यानी कि छत्तीस से डिवाइड करेंगे, क्योंकि तीन साल में छत्तीस महीने होते हैं। आपकी मंथली ई बनेगी लगभग पाँच हज़ार सात सौ सत्तर रुपये के आसपास की, जो कि आपको पे करनी पड़ेगी कब तक, तीन सालों तक। सो ये था दोस्तों brand new Yamaha MT-15 black colour का complete down payment finance video. I hope video अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर लेना, चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।